17 वर्षों से शासन कर रहे एनडीए के दल कभी आपका भला नहीं सोच सकते हैं और अब वो वक्त आ गया है जब बिहार वासियों को खुद ही अपना भला और बुरा सोचना होगा। और इसके आगे तेजस्वी यादव लिखते हैं कि हमारे बिहार के लाखों युवा दूसरे प्रदेशों में आखिर नौकरी करने क्यों जाते हैं, उनको कहीं और जाकर अपना जीवन यापन क्यों करना पड़ता है और आखिर वो अपने प्रदेश में रहकर काम क्यों नहीं कर सकते हैं। बिहार के बाहर जब दूसरे राज्यों में मैं जब जाता हूं, हर क्षेत्र में जमीन आसमान का अंतर दिखाई देता है। और उसके बाद बहुत सा लंबा पोस्ट जो तेजस्वी यादव के Facebook पर हम देख सकते हैं, जिसमें तेजस्वी यादव ने जिक्र किया है नीतीश कुमार के उन 17 वर्षों के शासनकाल का, जिसमें उनके हिसाब से नीतीश कुमार ने कुछ भी काम नहीं किया है। पलायन के दर्द को बताते हुए तेजस्वी यादव ने बहुत ही करीने से ये बताने का काम किया है कि आखिर बिहार की सरकार कैसे लोगों को ठगने का काम कर रही है और कैसे किसी भी मानक पर बिहार आखिरी राज्य बनकर उभरता है। तेजस्वी यादव लिखते हैं कि जब भी कोई स्वतंत्र संस्था अपने मूल्यांकन में बिहार को सबसे नीचे दिखाती है तो सच को स्वीकारने के बजाय हमारी सरकार उनको आंख दिखाने लगती है और खरी खोटी सुनाती है। और आगे वो लिखते हैं कि बिहार के युवा अपने हक अधिकार के लिए सरकार से निरंतर सवाल कर रहे हैं, करते रहेंगे, लड़ते रहेंगे, क्योंकि सरकार ने बिहार की दो पीढ़ियों के वर्तमान एवं भविष्य को बर्बाद किया है। बाकी तेजस्वी यादव ने कई बातों का जिक्र करके टाइटल में दिल की बात लिखकर अपने Facebook पर डाला है, तो हमने सोचा कि क्यों ना आपको नेता प्रतिपक्ष का पूरा लिखा हुआ ही बताया जाए और उसी का आज विश्लेषण किया जाए। अब नमस्कार, मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। तेजस्वी यादव लिखते हैं कि साथियों, आए दिन ये पढ़कर दुख और हैरानी होती है कि लगातार 17 वर्षों से नीतीश भाजपा सरकार होने के बावजूद NITI Aayog, NHRM, NHM, CMIE, NCRB, CAG एवं अन्य मानक संस्थाओं की रिपोर्ट्स तथा सूचकांकों में बेरोजगारी, गरीबी, पलायन, भ्रष्टाचार, शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि, उद्योग और विधि व्यवस्था सहित अन्य क्षेत्रों में बिहार देश का सबसे फिसड्डी राज्य है। तेजस्वी यादव आगे लिखते हैं कि दुख तो तब होता है जब बिहार जैसे गरीब और पिछड़े राज्य की भाजपा नीत डबल इंजन सरकार समृद्धि, विकास और जनता की समस्याओं का समाधान निकालने की बजाय प्रदेश में अपनी सांप्रदायिक, जातिवादी और विषैली राजनीति करने से बाज नहीं आती। सरकार में बैठे लोगों को राज्य के उत्थान, समृद्धि, शांति और विकास के लिए सोचना चाहिए, तो इसके उलट ये लोग राज्य में ही सांप्रदायिक और जातीय आग लगाने के काम में लगे हैं, ताकि लोग आपस में घृणा करें, एक दूसरे से नफरत करें और बदले की आग में सुलगते रहें तथा किसी का ध्यान सरकार की नाकामी और नकारेपन पर ना जाए।
लोग बेरोजगारी, गरीबी, भ्रष्टाचार, शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाओं की बदहाली, अपराध, किसानों, युवाओं, छात्रों की अनदेखी जैसे मूल प्रश्नों पर सवाल नहीं पूछे और ये सत्तारूढ़ दल समाज में अपने ही द्वारा लगाई आग में अपनी सियासी रोटियां सेकते रहे। सत्रह वर्षों से शासन कर रहे एनडीए का दल कभी भी आपका भला नहीं सोचेगा। इस बात को भली भांति समझकर अब बिहार वासियों को स्वयं ही अपना भला और बुरा सोचना होगा। हमारे बिहार के लाखों युवा दूसरे प्रदेशों में नौकरी कर अपना जीवन यापन कर रहे हैं। आखिर वो अपने प्रदेश में ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं? हम बिहारी किसी क्षेत्र में किसी से भी कमतर नहीं है। बिहार के बाहर जब दूसरे राज्यों में जाता हूं तो हर क्षेत्र में जमीन आसमान का अंतर दिखाई देता है। वह भी तब जब बिहार की वर्तमान सरकार पिछले सत्रह सालों से सत्ता में है और रहते हुए वो अपने आप को एक नंबर बताते आई है। बिहार हर मानक, हर मापदंड और हर सूचकांक में लगातार सबसे पिछलग्गू राज्य बना हुआ है और जब तक ये निकम्मी रूढ़िवादी सरकार यहां सत्ता में है, इसमें बदलाव या सुधार होने की कोई भी गुंजाइश नहीं है। जब भी कोई स्वतंत्र मानक संस्था अपने मूल्यांकन के सूचकांक में बिहार को सबसे नीचे का स्थान देती है तो ये सरकार सच स्वीकारने के बजाय उस संस्था को ही आंख दिखाने लगती है, उसमें ही खोट निकालने लगती है और उस संस्था पर दबाव डालने का अनैतिक प्रयास करती है। जिस सरकार का उद्देश्य सिर्फ भूतकाल में जीना, राजनीतिक ध्रुवीकरण करना, समाज को बांटना और अपनी नाकामी को सुधारने के बजाय उस पर मिट्टी डालना हो, उससे किसी भी प्रकार के सुधार की उम्मीद करना मूर्खता ही होगी। बिहार के युवा अपने हक अधिकार के लिए सरकार से निरंतर सवाल कर रहे हैं, करते रहेंगे, लड़ते रहेंगे, क्योंकि सरकार ने बिहार की दो पीढ़ियों के वर्तमान एवं भविष्य को बर्बाद किया है। बिहार की जनता जान चुकी है कि ये सरकार सिर्फ और सिर्फ सफेद झूठ की खेती कर रहे उन लोगों की है जो सिर्फ मूर्ख बनाते हैं। हम युवाओं के सहयोग से युवाओं के भविष्य के लिए बिहार में व्याप्त भ्रष्टाचार, गरीबी, पलायन, अशिक्षा और बेरोजगारी के घने अंधेरे को हटा कर ही रहेंगे। जय बिहार, जय भारत। आपका अपना तेजस्वी। तेजस्वी यादव ने अपने इस पोस्ट में हर बात का जिक्र किया है जो एक बिहारी को सुनना और जानना चाहिए। नेता प्रतिपक्ष होने की जिम्मेदारी तेजस्वी यादव कभी-कभी ही निभाते हैं, लेकिन ये पोस्ट इस बात का आईना है कि बिहार की स्थिति पिछले सत्रह वर्षों में क्या रही है। पलायन के दर्द से लेकर बिहार के विकास की बात तेजस्वी यादव ने इस पोस्ट में की है। वो जब लिखते हैं कि दुख तब होता है जब बिहार जैसे गरीब और पिछड़े राज्य की भाजपा नीत डबल इंजन सरकार समृद्धि, विकास और जनता की समस्याओं का समाधान निकालने के बजाय प्रदेश में अपनी सांप्रदायिक, जातिवादी और विषैली राजनीति करने से बाज नहीं आती, तब ऐसा लगता है कि वाकई में तेजस्वी यादव ने इस पर चिंतन किया होगा।
जब वो बात बेरोजगारी, गरीबी और भ्रष्टाचार की करते हैं तो बिहार की दुर्दशा आपकी आंखों के सामने आनी चाहिए, जो बिहार अभी भी आमूल चूल बदलाव और सुविधाओं से वंचित है। जब वो शिक्षा के बदहाली की बात करते हैं तब हमें याद रखना चाहिए बिहार की वो बर्बाद सरकारी विद्यालयों को जहां पढ़ाई नहीं होती है, मास्टर साहब लेट आते हैं और इन सब के बावजूद हमारे मुख्यमंत्री साहब कहते हैं कि हमने वर्ल्ड क्लास विद्यालय बनाया है। जब वो बात करते हैं अस्पताल की तब दुर्दशा याद आती है पीएमसीएच जैसे अस्पताल की, जहां पर बेड नहीं है, साफ सफाई नहीं है, मर जाने वाले को स्ट्रेचर तक नहीं मिलता है, किसी मरीज को कोई अटेंडेंट नहीं मिलता है और लगता है कि बिहार इतना बर्बाद क्यों है। और इसके बाद जब वो जिक्र करते हैं युवाओं का तब लगता है बिहार के बच्चे बाहर जाकर पढ़ते हैं, नौकरी करते हैं और बाहर ही मर जाते हैं। तेजस्वी यादव का ये पोस्ट वाकई में बिहार को आईना दिखाने वाला है और नीतीश सरकार पर ऐसा कटाक्ष है जो उन्हें सोचने पर मजबूर करेगा। बाकी आप इस पोस्ट के बारे में क्या सोचते हैं, आपकी इस बारे में क्या राय है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। मेरा बाकी मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।